हाय फ्रेंड्स, आज हमें इस छत पे कौंसिल पाइप लगाना है house wiring के लिए। तो यहाँ पे आप आगे में देखो चार फीट का बालकोनी है और यहाँ पे लेफ़्ट साइड में डेढ़ फीट का छज्जी है। इसमें हमें लाइट लगाने को नहीं बोला गया और बालकोनी में हमें लाइट लगाना है, तीन लाइट। यहाँ पे एक पहला रूम है और ये दूसरा रूम है और जिस पे हम खड़े हैं, जिस पे हमें वीडियो बना रहे हैं खड़ा होकर, वो तीसरा रूम है। तीसरा रूम का ढलैया और wiring पाइप सब सब कुछ हो चुका है। अब हमें इसमें करना है। यहाँ पे आगे में पाँच पाँच फीट चौड़ा का छज्जी है तीनों रूम के आगे। और यहाँ पे लेटरिन bathroom kitchen इस साइड है, राइट साइड में। ये जो आप होल देख रहे हो, यहाँ पे जगह छोड़ा गया है, वो सीढ़ी के लिए है। और यहाँ पे आप देखो छज्जी के आगे स्पेस छोड़ा गया है, वो लाइट के लिए और हवा के लिए छोड़ा गया है। कॉन्सील्ड पाइप लगाने से पहले हमें वो जगह ढूंढना होता है जहाँ पे हमें लाइट बॉक्स लगाना है और फैन बॉक्स लगाना है। उससे पहले मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, यहाँ पे जो छत था उसे छः इंच तोड़ा गया, तोड़ के जहाँ पे दीवार था वहाँ तक लाया गया, ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं हो, पानी का लीकेज नहीं हो छत से। और यहाँ पे आप बरामदा पे पाइप देख रहे हो, ये जो निकल रहा है पाइप, ये मेन पाइप है, इसी पाइप से सारा रूम में कनेक्शन जाएगा। और यहाँ पे जो wiring हो रहा है वो सिंपल wiring हो रहा है, इसलिए यहाँ पे जो पाइप दिया गया है वो पतला पाइप दिया गया है। ये कौन ये कॉन्सील्ड लाइट बॉक्स है। कॉन्सील्ड लाइट बॉक्स और फैन बॉक्स जो आपको लेना है बहुत ही हैवी क्वालिटी का लेना है, क्योंकि जब इस पर ढलैया होता है तो आदमी इस पर चढ़ जाता है या फिर इस पर गाड़ी जो होता है वो मसाला वाला वो भी चढ़ता है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। और उससे और इस लाइट बॉक्स में और फैन बॉक्स में हमें इसी तरीक़ा से कूट दे के ऊपर से अच्छे से टेप चिपका देना है, क्योंकि यदि आप इसमें कूट और टेप से अच्छे से जब चिपका दोगे तो इसमें मसाला नहीं जाएगा अंदर, और मसाला अंदर नहीं जाएगा तो पाइप में भी नहीं जाएगा, तो बाद में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यदि पाइप में यदि मसाला चला गया तो उसे निकालने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है और कभी-कभी वो फंस जाता है, तो फिर से हमें छत को काट के पाइप लगाना पड़ता है। जिस जिस जगह पर रूम में और बरामदा में हमें लाइट लगाना है और फैन लगाना है, वहाँ वहाँ पे हम फैन बॉक्स और लाइट बॉक्स रख दिए हैं। चलिए मैं आपको आगे जाके दिखाता हूँ। तो आपको रेंडमली कहीं पे भी नहीं रख देना है फैन बॉक्स या फिर लाइट बॉक्स, आपको प्रॉपर जगह पर रखना है ताकि देखने में भी अच्छा लगे और अच्छा से वो लाइट प्रॉपर सभी सभी जगह लाइट करे। यहाँ पे मैंने पहले कौन लाइट बॉक्स लगाया था, लेकिन उन्होंने बोला यहाँ पर कौन लाइट बॉक्स नहीं लगाना है, बल्ब का होल्डर लगाना है, इसीलिए उस लाइट कौन लाइट बॉक्स को हटा के यहाँ पे हम जंक्शन बॉक्स लगा दिए हैं, इसमें बल्ब होल्डर लगेगा। और ये फैन बॉक्स है बरामदा का, इसे हमें दोनों तरफ से मेजर कर लेना है और इसे सेंटर में हमें लगाना है। दोनों तरफ से लेफ्ट साइड से मेजर कर लेना है और हमें सेंटर में लगाना है। तो कभी-कभी क्या होता है कि ये लोहा जो रहता है वो बहुत ही पतला रहता है, बहुत ही कम डिस्टेंस पर लगाता है, तो ये फैन बॉक्स जो है उसके अंदर नहीं जा पाता है, तो इसे हमें लोहा को टेढ़ा करना पड़ता है। ये हमारा डाई, मैं आपको दिखाता हूँ डाई की मदद से किस तरह से पहले आपको लोहा को टेढ़ा करना पड़ेगा। ये डाई को इस तरीक़ा से यहाँ पे फंसा लेना है और लोहे को खींचना है किसी एक साइड, तो ये टेढ़ा हो जाएगा। आप देख सकते हो ये जो फैन बॉक्स है उसके आगे वो टेढ़ा था, उसी तरीक़ा से हमें लगाना है। मैंने सारा पाइपिंग कर दिया और, और सारा लाइट बॉक्स लगा दिया। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से मैंने किया है।
किसी एक सिंगल रूम का मैं आपको दिखाता हूँ पहले। तो एक सिंगल रूम में मैंने तीन जगह पाइप गिराया है। तो तीन जगह जो पाइप गिराया है वहाँ पे हमें ला, लाइट देना है, मतलब कि तीन दीवार के तीन साइड हमें लाइट देना है। और फैन जो है, फैन मैंने सेंटर में नहीं दिया, फैन बॉक्स को मैंने सेंटर में नहीं दिया। जिस साइड बेड रहेगा उसी साइड मैंने थोड़ा सा घसका दिया, लगभग छः इंच छः इंच या छः इंच के आसपास मैंने फैन बॉक्स को घसका दिया है बेड की तरफ, ताकि प्रॉपर हवा जाए और ज़्यादा पता भी नहीं चले कि सेंटर में नहीं है। और ती, तीन साइड में मैंने लाइट बॉक्स लाइट के लिए पाइप को गिराया है। तीन दीवार के तीन साइड में लाइट रहेगा और दीवार के दो साइड यहाँ पे बोर्ड रहेगा, जिससे आप फैन लाइट को यू, यूज में ले सकते हो। और इसे लगाने के बाद हमें अच्छे से किसी वायर की मदद से अच्छे से इसे जोड़ देना है, बांध देना है इस लोहे में। और इस पाइप को जो आप लगाते हो तो आपको किस तरीक़ा से लगाना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जो लोहा बिछा हुआ रहता है, दो लेयर में बिछा हुआ रहता है, तो दोनों लेयर के बीच में आपको इस पाइप को लगा देना है। मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाता हूँ। यहाँ पर ये जो मेन पाइप है ये आया है और सीधे बालकोनी में यहाँ पे लास्ट इंड पॉइंट तक आया है। फिर जहाँ जहाँ पे फैन बॉक्स है, फैन बॉक्स से रूम के अंदर गया है। फैन बॉक्स से सबसे पहले जो है ये ये जो एक पाइप गया है वो बरामदा के लिए, बरामदा में एक बोर्ड है वहाँ के लिए गया है। और उसी फैन बरामदा के फैन बॉक्स से उसके सामने में जो रूम है वहाँ पे गया है, मेन वायर वहाँ से आएगा। तो सबसे पहले फैन बॉक्स से बरामदा का जो फैन बॉक्स है उससे सबसे पहले मेन बोर्ड में जाएगा, रूम के मेन बोर्ड में, और फिर रूम रूम के मेन बोर्ड से ये फैन बॉक्स में आएगा और फैन बॉक्स से फैन बॉक्स से ही डिस्ट्रीब्यूट होगा। कहाँ कहाँ बल्ब जाना है, कहाँ कहाँ फैन फैन जाना है, यहीं से सारा डिस्ट्रीब्यूट होगा। इसी तरीक़ा से हमें लगाना है। और पाइप को लगाने के बाद इसे मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरीक़ा से इसे हमें अच्छे से बांध देना है। इसे आप मतलब कि कितना भी लात मारो या फिर कुछ भी मारो तो ये ही हिलेगा नहीं। हमें इसे बहुत ही अच्छे से चार चार वायर लेके इसे सबसे पहले फैन बॉक्स के दोनों लोहा को लोहा को बांध देना है और फिर पाइप को बांधना है। सबसे पहले दोनों दोनों पाइप का जो दोनों लास्ट पॉइंट है वहाँ पे बांध देना है। जहाँ जहाँ पे पाइप ज्वाइंट है, जहाँ जहाँ पे बेंट लगाए हो वहाँ पे वहाँ पे अच्छे से वायर को वायर की मदद से लोहा में बांध देना है। इस तरीक़ा से आपको बांधना है कि जो पाइप पाइप जो है वो ज़रा भी हिले नहीं। यदि लंबा डिस्टेंस है तो आपको बीच बीच में भी कहीं कहीं पे बांध देना है। जहाँ पे आप देखो यहाँ पे जॉइंट है, यहाँ पे मैंने बांध दिया है, ताकि जब ये ढलैया होता है तो ये पाइप वाइप को कोई आदमी नहीं देखता है, ये कभी धक्का लग जाएगा, यदि कुछ लग जाएगा तो ये पाइप जो है इसमें से निकल सकता है। इसीलिए जहाँ जहाँ पर जॉइंट हो या फिर लंबा डिस्टेंस है तो वहाँ पे आपको अच्छे से बांध देना है। और पाइप जो आपको लगाना है, लोहा का जो यहाँ लोहा जो यहाँ पर बिछा हुआ रहता है, दो लेयर में बिछा हुआ रहता है, तो दोनों लो दोनों लोहे के दोनों लोहा के लेयर के बीच में आपको ये पाइप लगाना है और इसे अच्छे से बांध देना है ताकि इस पर कुछ भी हो, गाड़ी चढ़े या फिर कोई लात भी दे दे तो ये इसे टूटे नहीं। और पाइप पाइप जो आप देख रहे हो ये मैं इस पर चढ़ गया हूँ, लेकिन इस पाइप में कुछ नहीं हो रहा है। पाइप भी आपको हैवी क्वालिटी का लगाना है, कौन से कौन से कंपनी का लगाना है उस पर मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगा, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हो।
और यदि पाइप जब आप लगा रहे हो तो कितना भी टेढ़ा हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप कितना भी टेढ़ा करके लगा सकते हो। और हर एक पाइप के जहाँ पर जंक्शन बॉक्स है, फ़ैन बॉक्स है, हर एक फ़ैन बॉक्स और बल्ब बॉक्स के नीचे आपको एक कूट दे देना है। यदि आप कूट नहीं दोगे तो आपको मिलेगा ही नहीं कि हम मैंने कहाँ पर फ़ैन बॉक्स लगाया और कहाँ पर लाइट बॉक्स लगाया। इसलिए आपको हर एक लाइट बॉक्स और फ़ैन बॉक्स के नीचे कूट दे देना है, क्योंकि कूट जो है वो इस ये तख्ता पर चिपक जाता है और आपको साफ साफ पता चल जाता है कि यहाँ पर लाइट बॉक्स है और फ़ैन बॉक्स है। ये सीढ़ी है और यहाँ पर जो है मेरा दीवार आएगा सीढ़ी का, तो सीढ़ी में हम यहाँ पे एक बोर्ड लगाएंगे और, और उसी बोर्ड से बाहर में जो छत में लाइट लगाएंगे। तो लाइट और बोर्ड के पर्पज से ये पाइप ऊपर की तरफ निकाला गया है छत पे। यहाँ पे आप देख सकते हो जब ये छत को तोड़ा गया था तो यहाँ पे जो तीनों पाइप था वो तीनों पाइप टूट गया था। तो इसे मैंने कि, किस तरीका से रिस्टोर किया उस पर मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। यहाँ पे आप देखो तीनों पाइप जो निकला है लेफ्ट साइड में, यहाँ पे तीनों पाइप जो निकला है जहाँ से वहाँ पे एक जंक्शन बॉक्स है, वहीं से सारा पाइप डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। यदि आपको house wiring के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपको ज़रूर सोल्यूशन दूंगा। धन्यवाद।